सुज्जी बोले शौनक, जो श्रवन कीर्थन और मनन इन तीनों साधनों के अनुस्ठान से समर्थ ना हो, बैभगवान शिव के लिंग एवं मूर्ति की इस्थापना करके नित्य उसकी पूजा करें, तो संसार सागर से पार हो सकता है। अथ्वा छलना करते हुए अपने शक्ति की अनुसार, धन राशी ले जाए और उसे शिव लिंग अथ्वा शिव मूर्ति की सेवा में अर्पित कर दे। साथ ही निरंतर उस लिंग एवं मूर्ति की पूजा भी करें, उसके लिए भक्ति भाव से मंडब, गोपुर, तीर्थ, मठ एवं छेत्र की स्थापना करें, तथा उत्सव रचाए। बस्त्र गंध पुष्प धूप, धीप तथा पुआ और शाक आदी व्यंजनों से युक्त, भली भाती भक्ष भोजन अन्य नैवेदे की रूप में समर्पित करें, छेत्र ध्वाजा ब्याजन, चामर तथा अन्य अंगो सहित, राज उप्चार की भाती, सब समान भगवा भगवान शिव के लिंग एवं मूर्ति को चढ़ाएं, प्रदिक्षणा नमशकार तथा यथा शक्ति जब करें, आवहन से लेके बिसर्जन तक सारा कारें, प्रतिदिन भक्ति भाव से संपन करें, इस प्रकार शिव लिंग अथ्वा मूर्ति से भगवान शंकर की पूजा करने वाला पूरुष श्रवनादी साधनों का अनुस्ठान ना करें, तो भी भगवान शिव की प्रसनता से सिध्धी प्राप्त कर लेता है, पहले के बहुत से महात्मा पूरुष लिंग तथा शिव मूर्ति पूजा करने मातर से ही भव वंधन से मुक्त हो चुके हैं, रि सुझी ने कहा मुनीश्वरो, तुम्हारा यह प्रशन तो बड़ा ही पवित्र एवम आत्यांत अद्भूत है, इस विशय में महादेव जी ही वक्ता हो सकते हैं, दूसरा कोई पूरुष कभी कहीं भी इसका प्रतिपादन नहीं कर सकता है, इस प्रशन का समाधान के लिए भगवान शिव ने जो कुछ कहा है, उसे मैंने गुरु के मुख से जिस प्रकार सुना है, उसी तरह क्रमशय वर्णन करूंगा, एक मात्र भगवान शिव ही ब्रह्म हरूप होने के कारण निराकार कहे गए हैं, रोपवान होने के कारण उन्हें सकल भी कहा गया है, इसलिए सकल और निराकार दोनों हैं, शिव के निराकार होने के कारण ही उनकी पूजा का आधार भूत लिंग भी निराकार ही प्राप्त हुआ है, अर्थात शिव लिंग शिव की निराकार सौरूप का प्रतीक है, इसी तरह शिव के सकल या साकार होने के कारण उनकी पूजा का अकल समस अंग आकार सहित साकर और अंग आकार में सर्वथा रहित निराकार रूप होने से वे ब्रह्म्ह शब्द से कहे जाने वाले परमात्मा हैं यही कारण है कि सब लोग लिंग और मूर्ति दोनों में ही सदा भगवान शिप की पूजा करते हैं शिप से भिन जो दूसरे दूसरे देवता हैं वे साक्षात ब्रह्म्ह नहीं है इसलिए कहीं भी उनके लिए निराकार लिंग नहीं उपलब्ध होता है पुर्व काल में बुधिमान ब्रह्मपुत्र सनत कुमार मुनी ने मदरांचल नंदिकेश्वर से इसी तरह का प्रश्ण किया था भगवन शिव से भीन जो देवता हैं उन सब की पूजा के लिए सर्वतर प्राया है वेर मात्र से ही संख्या में देखा और सुना जाता है केबल भगवान शिव की पूजा मिलिंग और वेर दोनों को उप्योग देखने में आता है इस विशय में जो तत्वगी बात हो उसे मुझे इस प्रकार बताईए जिससे अच्छी तरह मुझे समझ में आ जाए निश्पाब ब्रह्म कुमार आपके इस प्रश्ण का उत्तर हम लोग के द्वारा कोई उत्तर नहीं दिया जा सकता क्योंकि यह गोपनिय विशय है लिंग साक्षाद ब्रह्मा का प्रतीक है तथा आप शिव भक्त हैं इसलिए इस विशय में भगवान शिव ने कुछ पताया है उसे ही आपके समक्ष कहता हूँ भगवान शिव ब्रह्मा सौरूप अबम निशकल है इसलिए उन्ही की पूजा में निराकार लिंग का उप्योग होता है संपूर्ने वेदों का भी यही मत है सनत कुमार बोले महाभाग योगिन्र आपने भगवान शिव तथा दूसरे देवताओं के पूजन में लिंग और वैर के प्रचार का जो रहसे विभाग पूर्बग बताया है वह यह अथार थे इसलिए लिंगो और वैर की आदी की उत्पत्ती का जो उत्तम ब्रतान्त है उसी को मैं इस समय सुनना चाहता हूँ लिंग के प्राकर्ट का रहस सुचित कर्मे वाला प्रसंग मुझे सुनाईए इसके उत्तर में नंदिकेश्वर ने भगवान महादेव की निराकार स्वरूप लिंगे के आबिर भाव का प्रसंग सुनाना आरंभ किया उन्होंने ब्रह्मा तथा विष्णू के वेवाद देवताओं की व्याकुलता एवम चिंता देवताओं का दिव्य कैलाश शिकर पर गमन उनके द्वारा चंद्रशिकर महादेव का इस्तावन देवताओं से प्रेरित हुए महादेव जी का ब्रम्हा और विश्णू के बिवाद इस्थल में आगमन तथा दौनों के बीच नेराकार आदी अंतर रहित भीशन अगनी इस्थंब के रूप में उनका अभी भाव आदी प्रसंगों की कथा कही गई तदर अंतर श्री बंभा और विश्णू डौनों के द्वारा उस जोतिर में इस्थंब की उचाई और गहराई की था लेने की चेस्टा से एवं केतिकी के पूलने से शाफ बरदान आदी के प्रसंग भी सुनाए